आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GM study में। आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं jac board के जितने भी विद्यार्थी है, चाहे वो एट में पढ़ रहे हो, नाइन्थ में पढ़ रहे हो, या फिर टेंथ में पढ़ रहे हो, या अलेवंथ या फिर ट्वेल्थ, सभी विद्यार्थियों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि अगर इस वीडियो को यदि आप लोग टाइम निकाल कर देख लेते हो, जो फिजूल वीडियो में टाइम बर्बाद करते हो, तो यकीनन बता दे रहे आपका एग्जाम में बहुत बेनिफिट होने वाला है। तो वीडियो को आप जरूर देखिएगा, ठीक है। सबसे पहला यहाँ पर प्रश्न क्या है कि क्या कल मॉडल पेपर आएगा, यानी मंडे को मॉडल पेपर आएगा या फिर नहीं आएगा, इस बारे में भी चर्चा करेंगे। दूसरा क्वेश्चन क्या है, नहीं आएगा तो क्या करेंगे। जी हाँ, अगर मॉडल पेपर नहीं आया कल तो फिर क्या करेंगे, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट का अभी माइंड में ये क्वेश्चन एकदम चल ही रहा है, ठीक है, कि पढ़ाई में मन नहीं लगता, क्या करे सर। यानी बहुत सारे स्टूडेंट क्या कर रहे हैं कि मॉडल पेपर आएंगे उसके बाद फिर पढ़ना स्टार्ट करेंगे, तो उन लोगों को बिना मॉडल पेपर के पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, ठीक है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बता दे रहे हैं पढ़ाई करने में आप आग लगा दोगे, आपके अंदर एक जुनूनियत भर जाएगी जिससे आप पढ़ाई में मन लगाने लगोगे, ठीक है। तो सबसे पहले मेन क्वेश्चन आता है कि सर मॉडल पेपर कब आएगा। देखिए नाइन्टी परसेंट चांस है कि आपका मॉडल पेपर कल आएगा। तो फिर बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे सर दस परसेंट क्यों आप चांस बोल रहे कि नहीं आएगा, क्योंकि जैक कभी भी किसी को ना बताकर कोई काम किया है, या फिर अगर बताया है आर्टिकल के माध्यम से, अखबार के माध्यम से, तो वो चीज़ कभी पूरा सही टाइम पर नहीं किया है। तो हम कभी भी जैक पर भरोसा नहीं करते हैं, ठीक है। भले आपको कोई यूट्यूबर बोल देंगे कि हमने जैक के पास कॉल किया, पूछ लिया कि कल मॉडल पेपर जारी होगा, परसों जारी होगा। बहुत सारे यूट्यूबर तो ये बोल रहे हैं कि फ्राइडे को ही जारी हो जाएगा मॉडल पेपर, लेकिन ये सारे वीडियो आपको बस व्यूज़ पाने के लिए निकालते हैं, ना कि आपके लिए बेनिफिट होते हैं। मॉडल पेपर का चांस है नाइन्टी परसेंट कल का। जितने भी फेस्टिवल थे वो सारे खत्म हो चुके हैं, तो कल अगर नहीं जारी करेगा तो फिर बहुत दुख और शर्म की बात है जैक के लिए, jac board के लिए, ठीक है, और शिक्षा नीति के लिए। यानी नाइन्टी परसेंट चांस है कि कल मॉडल पेपर शाम तक के जारी हो जाएगा, दस परसेंट चांस है कि नहीं जारी होगा। लेकिन अगर यदि मॉडल पेपर नहीं जारी होता है तो सर क्या करेंगे? मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बात पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। अगर मॉडल पेपर नहीं आता है तो ध्यान से समझिए क्या करना है। आप लोग एक कहानी जरूर सुने होंगे और वो कहानी क्या है, अर्जुन की कहानी है। अर्जुन यानी महाभारत वाले अर्जुन। जब उनको शिक्षा दिया जा रहा था तो उस समय तीरंदाजी का जो शिक्षा दिया जा रहा था तो उस समय क्या बोला गया था, जितने भी वहां पर शिष्य थे सभी से बोला गया था कि बोला गया था कि आपको वहां पर जो पेड़ नजर आ रहा है उस पेड़ में क्या नजर आ रहा है उसी पर आपको निशाना लगाना है। तो एक स्टूडेंट ने बोला कि सर हमको पेड़ में डाली नजर आ रहा है जो बहुत ही तेजी से हिल रहा है, उस पर हमको निशाना लगाना है, तो वो उस पर निशाना लगा के चल गए। दूसरा जो स्टूडेंट था वो क्या बोला कि सर उस डाली में हमको कुछ पक्षी नज़र आ रहा है जो हरे कलर का है, लेकिन कितने पक्षी है वो नज़र नहीं आ रहा, वो निशाना लगा के फिर चले गए। तीसरा जो स्टूडेंट था वो बोला कि सर पक्षी नज़र आ रहा है और एक पक्षी है जो हरे कलर का है, यानी तोता है या फिर कोई है, लेकिन एक पक्षी है, अब हम उस पर निशाना लगाते हैं, तो वो निशाना लगा के चला गया। टीचर ने अर्जुन से पूछा कि अर्जुन तुम्हें क्या नज़र आ रहा है, तुम्हारा लक्ष्य क्या है? तो अर्जुन ने बताया सर मुझे ना ही पेड़ नज़र आ रहा है ना ही पक्षी नज़र आ रहा है, सिर्फ एक लाल लाल आंखें नज़र आ रही है। कहने का मतलब है यहाँ पर ध्यान से समझिए, उस स्टूडेंट के लिए, अर्जुन के लिए जो पेड़ था वो एक डिस्ट्रैक्शन है, यानी मॉडल पेपर है। जो डालियाँ थी या फिर और पक्षियाँ थी वो सारे डिस्ट्रैक्शन है कि किताबें आएंगे तब पढ़ेंगे, जब एग्जाम डेट आएगा तब पढ़ेंगे, यानी 15 दिन बचेगा, 10 दिन बचेगा तब पढ़ेंगे। आपको अर्जुन की तरह सोचना होगा कि जो मेन लक्ष्य है वो लक्ष्य कैसे हमको मिलेगा, तो इस पर ध्यान देना होगा, ठीक है। ना कि आप रोने लगोगे कि jac board model paper तैयार नहीं कर रहा है, नहीं जारी किया है। तैयार तो जरूर करेगा, 100% तैयार करेगा, लेकिन यदि मॉडल पेपर नहीं आता है, 20 दिन नहीं आता है और तो आप क्या करोगे? आप, आप मॉडल पेपर के चलते आप बैठ कर थोड़ी ना रहोगे। आपको क्या करना है इस वर्ष, क्योंकि इस वर्ष जो है वो 50% मार्क्स जो स्टूडेंट का आने वाला है ना, बता दे रहे, वो राइटिंग पर ही आने वाला है। राइटिंग पर क्यों आने वाला है? क्योंकि 50% मार्क्स लिखने वाला है, यानी 50 से 40% मार्क्स लिखने वाला है। और बता दे रहे, लिखने वाला जो मार्क्स होता है, नंबर होता है, वो बिना राइटिंग के नहीं आएगा 100%। आप कितना भी पढ़ लीजिए, कितना भी याद कर लीजिए, क्योंकि आप वहां पर नहीं रहते हो। जब कॉपी चेक किया जाता है टीचर के द्वारा, वहां पर आपका कॉपी दर्शाता है कि आप कितने अच्छे तरीके से लिखे हो, उतने अच्छे तरीके से आपको नंबर दिया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, मॉडल पेपर आए चाहे नहीं आए, आपको सबसे पहले क्या करना होगा, नोट्स बनाना होगा, लिख लिख कर नोट्स बनाना होगा, राइटिंग को सुधारना होगा। किसी वीडियो में हम आपको बता देंगे कि देखिए कैसे टॉपर लोग लिखते हैं कॉपी, उनका राइटिंग क्या होता है, जो कॉपी होता है एग्जामिनर वाला कॉपी, वो सारे चीज़ हम आपको बता देंगे और लिखने का तरीका एग्जाम में वो सारी चीज़ बता देंगे। आगे भविष्य में वीडियो आते रहेगी, आप टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। तो इस सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा कि नहीं आएगा तो क्या करेंगे, मेन फोकस एनसीईआरटी पर करना है, ठीक है। जैसे अर्जुन ने आंख पर फोकस किया था, उसी तरह आपको भी मेन फोकस एनसीईआरटी बुक पर करना होगा। एनसीईआरटी बुक जो मिलता है किताब, वो सारे किताब के कहानी के जैसा आपको पढ़ लेना होगा, या फिर किसी का मैथ हो या फिर किसी का साइंस हो, जो भी हो, आपको एनसीईआरटी बुक से प्रैक्टिस कर लेना। एनसीईआरटी बुक से बाहर क्वेश्चन नहीं आने वाला है। प्रैक्टिस करने के बाद, पढ़ने के बाद, सर मेन चीज़ है कि समझ तो आ रहा है सब चीज़, लेकिन यहाँ पर मन ही नहीं लग रहा है पढ़ाई में। तो देखिए हर एक स्टूडेंट का अलग-अलग प्रॉब्लम होगा, हो सकता है किसी का दूसरा प्रॉब्लम होगा, तो या फिर जो भी पर्सनली प्रॉब्लम होगा, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर है, जिसका भी जो भी प्रॉब्लम है, स्टूडेंट का डाउट है, आप न्यू व्यूअर हो तो आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चाहे कोई भी क्लास के हो। सब्सक्राइब करने के बाद डिस्क्रिप्शन में जो व्हाट्सअप नंबर है उस नंबर पर आप मैसेज कीजिए कि सर मेरे साथ ऐसा प्रॉब्लम है, सर परिवार में ऐसा प्रॉब्लम है, सर मेरे साथ कुछ ऐसा प्रॉब्लम है, सर सर ये प्रॉब्लम सॉल्व कीजिए, हम पढ़ नहीं पा रहे। सारा प्रॉब्लम आपका सॉल्व किया जाएगा। आप दूसरे यूट्यूबर के पास कमेंट करते हो सर ये करिए वो करिए, आपको रिप्लाई भी नहीं मिलता। जहां पर आपको रिप्लाई प्रोवाइड हो रहा है, इतना फैसिलिटी हो रहा है, तो फिर इसको क्यों नहीं यूज़ कर रहे हो, तो इसको यूज़ कीजिए, ठीक है। अब मेन बात रही कि सर पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, तो देखिए पढ़ाई में मन किसी का नहीं लगता। आप 2 घंटा मूवी देखते हो, 2 घंटा 2.5 घंटा मूवी देखते हो, तो देखिए 2 घंटा जब भी मूवी देखते हो, पिक्चर देखते हो, उस समय क्या होता है कि एक जरा सा पलक नहीं झपकता है, कहने का मतलब पूरा फोकस रहता है मूवी में, अब क्या होगा अब क्या होगा। लेकिन जैसे ही पढ़ाई करने के लिए बैठते हैं सर, 20 मिनट बैठते हैं, उसके बाद मन लगने लगता है कि सर सो जाए या फिर इधर उधर घूमने लगे या फिर मोबाइल में सोशल मीडिया में बिजी हो जाए।
तो देखिए आपको मन लगाना होगा, जैसे मूवी में मन लगाते हो उसी तरह पढ़ाई में भी मन लगाना होगा। मन लगाने का यही मंत्र है कि आप अपने माँ बाप के बारे में सोचिए कि वो मेरे माँ बाप हमको पढ़ने के लिए कहीं बाहर भेजे हैं या फिर घर में ही पढ़ रहे हो तो हमको पढ़ाने के लिए कितना मेहनत से वो कमाते हैं, कितना मेहनत से वो पैसे इकट्ठे करते हैं, उसके बाद मेरे पढ़ाई का खर्चा उठाते हैं। आप मोटिवेट होने के लिए अपने माँ बाप को देखिए। जिस दिन आपका रिजल्ट सुधरेगा ना, उस दिन रिजल्ट बता दे रहे आपका सुधरेगा, लेकिन आपके माँ बाप आपसे ज़्यादा खुश होंगे, उनके चेहरे में खुशी होगी। तो ये आप ध्यान से रखिएगा, ये आप दिमाग में जरूर रखिएगा, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट पढ़ाई में मन नहीं लगा रहे होंगे, टूट चुके होंगे या फिर किसी तरह का जो भी प्रॉब्लम होगा वो प्रॉब्लम इस वीडियो में जरूर सॉल्व हुआ होगा। अगर अभी भी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हुआ है तो आप डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर है, मैसेज कीजिए, हम आपको प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे मैसेज के द्वारा या फिर वॉइस कॉल के द्वारा भी हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।